6 मार्च को, इसलामी जम्यत तुलबा, आईजेटी के इसलामवादियों ने पंजाब विश्वविद्याले, लहोर के अंदर होली मनाने के लिए हमला किया, जिसमें कम से कम 15 हिंदू छात्र घायल हो गए. आईजेटी एक कर्तर पंथी इसलामी चात्र संगठन है, वीडियो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक से देखे, रिपोर्ट्स के मुताबिक, करीब 30 चात्र होली मनाने के लिए एकर्था हुए थे, हमले के बाद जब पीडितों ने कुलपती कार्याले के बाहर हमले का विरोत क या तो विश्वविद्याले के गार्ड ने उनकी पिटाई कर दी, हमले के चश्मदीद रहे विश्वविद्याले के एक चात्र काशिफ ब्रुही ने एक बयान में कहा, जैसे ही चात्र लौ कॉलेज के लौन में एकर्था हुए, इसलामी जमियत तुलबा आईजटी के कार आ रहे हैं, घटना के वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गए, होली मनाने के लिए हिंदू छात्रों में शामिल होने वाले संगठन सिंध काउंसिल ने हमले की निंदा की, डौन ने सिंध काउंसिल के महा सचप काशिफ ब्रुही के हवाले से कहा कि प्रशासन ने जश् के निमंतरन पोस्ट किये थे, उन्हें भी IGT सदस्यों द्वारा परेशान किया गया था.